BABA KA AASHIRWAD SPM channel पर आपका स्वागत है। मैं सुमन मलिक, रोहतक, हरियाणा से। अगर आप ये वीडियो देखने आए हैं तो पहली वीडियो को ज़रूर देखना, उसमें भी काफ़ी बातें हैं जो आपके समझने लायक हैं, क्योंकि ये वीडियो शायद आपको तभी समझ में आएगी अगर आप पहली वीडियो को देखेंगे। और ये वीडियो बहुत ही डिमांडिंग वीडियो है, जिसके लिए मुझे बार-बार प्रश्न आए हैं। मैंने बहुत ही कोशिश की है इस वीडियो के लिए कि आपके लिए कुछ नया ज़रूर बताऊं मैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हमारे दीपक पर आंखें बनती हैं। यहाँ पर तीन आंखें बनी हैं। ये आंखें हैं महाकाल की, शिव जी की, और शिव जी को तीन नेत्र वाला कहा गया है। उनकी एक नेत्र को सूर्य, दूसरे को चंद्र और बीच वाले को अग्नि देव कहा जाता है। इस विषय पर मैंने बहुत डिटेल से पहली वीडियो में बता दिया गया है। इसमें आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन है, उसको ध्यान से सुने। बहुत सारे व्यक्तियों का प्रश्न रहता है कि जी आप क्या हमें बता सकते हैं कि हमारे दीपक के अनुसार हमें पता चले कि हमारे चक्कर जागृत हो गए हैं, हम कौन से चक्कर पर आ गए हैं, या हमें किस किस तरह के कुछ लाभ मिल सकते हैं। तो मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया कि हमारे सात चक्कर होते हैं। हमारे चक्रों का, हाँ, एक अलग से मैं पूरी वीडियो बनाऊंगी जिसमें एक एक बारे में बताऊंगी कौन से देवता की क्या बनेगी, तब आपके कौन कौन सा चक्कर आपको दिखाई देगा या दीपक की आकृति बदलेगी। पर यहाँ पर सिर्फ मैं बात करूँगी थर्ड आई की, जिसको हम कहते हैं छठा चक्कर। नहीं तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। और इसके पहले भाग को भी ज़रूर देखें, क्योंकि आप बार-बार मुझसे प्रश्न पूछते हैं। वीडियो देखोगे तब आपको आराम से समझ में आएगी, क्योंकि यही इन्फॉर्मेशन आप मेरे को पे करके ही प्राप्त कर सकते हैं। तो जो चीज़ फ्री में मिल रही है उसको ध्यान से सुनना बहुत ज़रूरी है। प्लीज़ सुना करो। आप मुझे बहुत मैसेज करते हो कि आपने ये नहीं बताया है। बहुत सारी वीडियो में इतना डिटेल से बताती हूँ, वो देखते ही नहीं आप। तो यहाँ पर हमारा टॉपिक है कि आंखें बन गई अगर हमारे दीपक पर, तो हम कौन से चक्कर में हुए? हम हुए छठे चक्कर में। इसको हम कहते हैं थर्ड आई। ये हमारा माथा होता है और माथे के बीच में जैसे शिव जी की हमें आंखें दिखती हैं, इसी भाग पर हमें दर्द रहता है। कईयों को, कईयों को फड़कन होती है, कईयों को जब ये चक्कर जागृत होता है तो आंखों पर भी उनको लगता है कि जैसे उनकी आंखें भारी हैं, उनको नींद ज़्यादा आ रही है या उनको मदहोशी जैसी महसूस होती है। ये सबके देखो, हर किसी के सिम्टम्स एक जैसे नहीं होते हैं। एक दो मिल, एक दो तो सबके मिलेंगे कि जो मैंने पाँच छः बताए हैं उनमें से एक तो आपका ज़रूर मिलेगा। यहाँ पर आपको बहुत सारे लोगों को जो प्रकाश दिखेगा वो बैंगनी प्रकाश दिखेगा। अगर इस चक्कर पर आप अटक गए हो, क्योंकि ये चक्कर बिना गुरु के जल्दी से पूर्ण नहीं होता है, इस चक्कर में बहुत टाइम लगता है, मेहनत लगती है और इस चक्कर की भी एक दुनिया है, क्योंकि ये आज्ञा चक्कर थर्ड आई ऐसी होती है कि जो आपको आने वाले भविष्य या कोई भी आप भूतकाल देखना चाहते हैं, किसी के विषय में कुछ देखना चाहते हैं, तो ये आपको दिखाता है। ये एक ऐसा चमत्कार है और ये कैसे दिखाता है, कैसे होता है, इस ये पहली वीडियो में बता चुके हैं, उसको आप ज़रूर देखना। तो ये गुरु जो होते हैं हमारे, वो इसको जल्दी खोलने में मदद करते हैं। अब बहुत सारे लोग ये कहते हैं जी हम शरीरधारी गुरु नहीं बना सकते हैं, हमने भगवान को ही गुरु बना रखा है, शिव जी को, माता रानी को। तो हाँ, वो भी आपकी मदद ज़रूर करेंगे, क्योंकि आप भी अगर ये वीडियो देखने आ गए हो तो कहीं ना कहीं से देखो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जब भगवान हमारी मदद करने शुरू करता है तो वो हमारे सामने वो वीडियो, वो न्यूज़ ऐसे व्यक्ति से हमें मिलाता है जो हमारी मदद कर सके। तो ये वीडियो आप देख ही रहे हैं, इसमें हमने दो तरह की आंखों का प्रयोग किया है। एक में त्रि, त्रिने, तीन आंखें दिखाई है त्रिनेत्र की, और इसमें दो आंखें दिखाई हैं। तो ये इसीलिए मैंने दोनों चीज़ें शामिल की हैं ताकि आप समझ सकें कि दोनों का भाग अलग-अलग है और दोनों में आपको अलग-अलग डिफरेंस भी दिखाई देगा। पहले भाग को भी देखना और दूसरे को भी देखना। अब इसमें सबसे क्या है कि बैंगनी, बैंगनी प्रकाश दिखता है हमें, या बहुत सारे लोग हमें ये कहते हैं कि जब हमारे इस चक्कर पे फड़कन होती है, हम आंखें भी बंद कर लेते हैं, तब भी हमें ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा प्रकाश महसूस हो रहा है। बहुत सारे व्यक्तियों ने ये कहा कि जी हम सोते वक्त भी अपने आँखों पर कपड़ा रखते हैं, नहीं तो हमें बहुत प्रकाश महसूस होता है, हम सो भी नहीं पाते हैं। क्योंकि इस जब चक्र पर कार्य होता है और ये जागृत होता है तो ये बहुत ही ज़्यादा हमारे प्रभाव को बढ़ा देता है। प्रकाश हमें इतना दिखाई देता है, क्योंकि हर चक्कर पे हमें अलग-अलग प्रकाश दिखाई देता है, पर कई व्यक्तियों को वाइट प्रकाश बहुत ज़्यादा दिखता है। उनको लगता है कि उनके सामने ही कोई लाइट जला दी गई है। अगर आप इस चक्कर के में आ गए हो तो आपको गुरु बनाना चाहिए। अगर गुरु नहीं बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले बैंगनी रंग की चीज़ों को खाना शुरू करें। बैंगनी दुपट्टा का प्रयोग करें जब आप पूजा करते हैं। और हो सके तो आप जो सुबह की रोशनी होती है उसमें नंगे पैर घूमें।
नंगे पैर घूमें और उस टाइम आप किसी भी पेड़ के नीचे बैठकर ओम का गुंजन करें, आपको बहुत जल्दी हीलिंग होगी। इस हीलिंग विषय पर चक्रों को जागृत होते वक्त कई बार दर्द होता है शरीर में अलग-अलग स्थानों पर, तो उसकी हीलिंग के लिए पुरानी वीडियो हैं, वो आप देखें। इस चक्कर पर बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है कि उनको सर में दर्द बन जाता है, सर भारीपन रहना शुरू कर देता है, उनको अजीब सा महसूस होता है और जो फड़कन होती है वो अलग दर्द, खिंचाव, और कईयों को तो बहुत ही मज़ा भी आता है जब ये फड़कता है, क्योंकि देखो जब कोई भी अनुभव होता है तो हमें आनंद आता है। तो आपके दीपक पर बन रही हैं तो आँखों की आकृति तो आप प्राप्त कर रहे हैं देवीय शक्तियाँ। अगर इस टाइम अगर आप ध्यान नहीं दोगे तो आपका ये चक्कर रुक जाएगा, ये वापस उसी अवस्था में चला जाएगा। क्योंकि मैंने अपने जीवन काल में ये देखा है, बहुत सारे लोग ये कहते हैं पहले हमारा यंग फड़कता था, पहले सब कुछ पता चलता था, अब क्यों नहीं पता चलता? क्यों? क्योंकि आपने उसको पूर्ण नहीं किया, आप उस पर कार्य ही नहीं किया। आपको लगा कि ये सब कुछ होता ही रहेगा। नहीं, अगर इस पर ध्यान नहीं दोगे तो ये बंद हो जाएगा और आप फिर वहीं के वहीं रह जाओगे। जैसे पहली क्लास में ही अगर बच्चा बैठा रहे तो कभी वो सेकंड क्लास में नहीं आ सकता है। तो इस पर मेहनत करना पड़ेगा आपको। इस आज्ञा चक्र पर मेहनत करो, मेहनत के लिए इस पर ध्यान लगाओ, ओम का गुंजन करो। और इस विषय पर वीडियो और भी आएंगे। बोलो जय श्री राम।